जानिये सनी देओल ने गदर एक प्रेम कथा फिल्म के लिए कितने करोड की फीसली थी यह तो सभी जानते हैं कि सनी देओल अपने समय के सबसे लोगप्रियों और पसंदिदा अभिनेता माने जाते हैं सनी देओल बालीवुड के उन अभिनेताओं में से है जो फिल्मों में अपनी दमदार अवाज और अभिने को लेकर हमेशा चर्चा में रहे हैं यही वज़े है कि दर्शक आज भी सनी देओल की फिल्मों को बेहत पसंद करते हैं उन्होंने अपने 46 साल के फिल्मी करिया में कई महान फिल्में दी हैं अज हम आप लोगों को उनकी एक एसी ही महान फिल्म के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका नाम कदर एक प्रेम कथा हैं अनिल शर्मा के निर्देशने में बनी इस फिल्म में सनी देओल के साथ हमीशा पटेल और अम्रीश पूरी भी मुख्य किरदार थे शांदार कहानी, जबरदस्त अभिनय और दमदार एक्षिन से भरपूर इस फिल्म को दर्शकों ने बेहत पसंद किया था इस फिल्म की कहानी भारत और पाकिस्तान के बटबारे के दौरान निर्मित हुए एक प्रेम कहानी पर आधारित है यह फिल्म इस साल की सबसे बड़ी ब्लाकविस्टर फिल्म मानी जाती है यह फिल्म सनी देओल के करिया के लिए बहुत ही एहम मानी जाती है क्योंकि इस फिल्म ने सनी देओल को बालीवुट फिल्मों में ही नहीं बलकि दुनिया भर में एक नहीं पहचान दी थी जानकारी के लिए आपको बता दे कि इस फिल्म का बजट करीब अठारह करोड था जबकि इस फिल्म ने दुनिया भर में करीब 150 करोड की कमाई की थी सनी देओल उस समय बालीवुट के सबसे महंगे अभी निता माने जाते थी यही वज़े है उन्होंने इस फिल्म के लिए 3 करोड का मेहंता ना लिया था अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो खृपया लाइक करें साथ ही देश और दुनिया एवं तमाम प्रकार की खबर सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें